आज की वीडियो हम सभी के लिए बोहत खास है। ये वीडियो अंत तक जरूर देखें और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। क्योंकि बाबा साहिब आमबेडकर ने कई ऐसी किताबे लिखी जिनसे स्टूडेंट्स को खुद को शिक्षित करने और आगे बढ़ने की प्रेणा मिलती है। बाबा साहिब का मानना था कि किताबे किसी भी व्यक्ति का जीवन बदल सकती है। इसलिए इस वीडियो में हम भीमराव आमबेडकर की वो कौन सी किताबे हैं जिससे हमारे जीवन को नई दिशा मिल सकती है। बाबा साहिब को मानने वाले लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। भारतिय सम्विधान निर्माता डॉक्तर भीमराव आमबेडकर की निजी लाइब्रेरी दुनिया की बड़ी निजी लाइब्रेरी थी और इसमें 50,000 से अधिक किताबे थी आज भी उनकी 50,000 किताबे उनके मुंबई के घर राजग्रेह की लाइब्रेरी में मौजूद है। दॉक्तर भीमराव आमबेडकर का जन्म मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में स्थित महू में हुआ था। जिसका नाम इस समय बदलकर डॉक्तर आमबेडकर नगर रख दिया गया है। कोलंबिया यूनिवर्सिटी से मास्टर्स किया था। उनके पास लगभग 32 दिग्रिया थी। उन्होंने भारतिय सम्विधान के निर्माता के रूप में अपनी पहचान बनाई और भारत के लोगों को शक्तियां देने की कवायद रखी थी। बाबा साहेब आजाद भारत क के पहले कानून मंतरी थे। बाबा साहेब का निधन 6 दिसंबर 1956 को दिल्ली में हुआ था। तो चलिए जानते हैं भीमराव अंबेडकर की किताबें कौन सी हैं। भीमराव अंबेडकर समाच सुधारक होने के साथ साथ लेखक भी थे और उनके व्यक्तित्व के तरह उनकी किताबों ने भी लोगों के जीवन को नई दिशा दी हैं। इसलिए यहां हम उनकी किताबों के बारे में जानेंगे कॉंग्रेस और गांधी ने अचुतों के लिए क्या किया। कि चौथा वर्ण शूद्र कैसे अस्तित्व में आया था। अचुत कौन और कैसे इस किताब से यह पता चलता है कि कैसे इतिहास में बौध ही मास खाने और न खाने के कारण अचुत मतलब इस समय अनुसूचित जाती के लोग बने। रुपए की समस्या बाबा साहेब की य यह किताब उन मुद्दों की जाच करती है। अपना माल बेचने के लिए भारत में डौक्टर अमबेडकर ने दावा किया कि ब्रिटिश प्रशासन ने विनिमयदर को बहुत उचा, अधिक मूल्यांकित रखा। यह किताब मौधरिक नीती को बढ़ावा देती है। वीजा और कार्ल मार्क्स की कहानी पर आधारित किताब स्टूडेंट्स के लिए काफी महत्वपून है और इसे अमबेडकर के विचार की भारत के लोगों को बुद्ध या मार्क्स में से किसे अपनाना चाहिए इसके बारे में बताया गया है। पाकिस्तान के निर्मान और गांधी और जिन्ना की राजनीती पर है। इससे पाकिस्तान और भारत का विभाजन समझ में आने के साथ उस समय की स्थिती भी समझहा जाएगी। जातियों के लोगों के साथ ही महिलाओं को धर्म के तहट प्रताडित करने का उलेख किया है। अब जानते हैं बाबा साहेब ने कितनी किताब लिखी थी और उनको कितनी भाशाओं की जानकारी है। बाबा साहेब नौ भाशाओं के जानकार थे और उनकी लाइबरेरी में पचास हजार से अधिक किताबे थी। उन्होंने उस समय भारत की स्थिती देखते हुए कई किताबे लिखी थी। बाबा साहेब के द्वारा चालीस से अधिक किताबे लिखी गई हैं। बाबा साहेब आशा है कि इस वीडियो में आपको बाबा साहेब आमबेरकर की सारी किताबों के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। दोस्तो अगर आप बाबा साहेब को मानते हो तो उनकी लिखी एक किताब तो जरूर पढ़िये। आज की वीडियो में बस इतना ही इस चैनल पर मैं सिर्फ बाबा साहेब के जीवन से जोड़ी छोटी बड़ी सभी जानकारी लेकर आता रहता हूँ। यदि आप बाबा साहेब को पसंद करते हो और इनके बारे में और अधिक जानना चाहते हो तो हमारे बाबा साहेब आमबेड कर साहेब यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धनियवाद। आपका दिन शुब हो जय भी।